है गाइस लुकम बैक तो सोल्ड और अमेंटेर अप्डेट वीडियो और अगर आपने वाले वीडियो नहीं देखा है तो देख ले ना उसके बाद आपको समझे है कि ये वीडियो में मैं क्या अप्डेट दे रहा हूं जैसे कि धक भाई ने बुला था एट या नाइन को टी स्किप्स जॉइनिंग तो बहुत सारे अपडेट तो कन्फर्म हो चुके हैं तो आप समझ जाओ स्किप्स ही आ रहा है टीम सोल में बाकी देखते हैं अनॉंस्मेंट के टाइम कौन है बाकी अगर लेड्स को ने डाला तो समझ ज़ग कंफर्म है क्योंकि जितने भी लीक्स दियें अभी तक सब कंफर्म हो चुका है स्काउट एक्स रेवनेंट वालो और बहुत सारे अपडेट दिये थे तो सब कंफर्म हो चुका है तो यह भी समझ जो स्किप्स ही आ रहा है टीम सोल में तो यह था कुछ अपडेट रिगार्डिंग न्यू लाइनप न्यू प्लेयर का बाकी आपको यह वीडियो में टीम सोल के स्क्रिम से कुछ अच्छे फाइट आपको देखने को मिलने वाले हैं मोस्ली आपने फाइट देखे हैंगे क्योंकि यह पहले का है मैं पहले बता दे रहा हूं अगर आपने नहीं देखा है तो इंजोय करो मजा आएगा और क्योंकि अभी टीम सोल खेल नहीं रही है तो मैंने यह सब फाइट अपलोड नहीं किया था सोच आज कर देता हूं तो देख लेना बाकी वेट कर लेना अगर आपने इवनिंग वाले वीडियो नहीं देखा है क्योंकि उसे बहुत इंबॉर्टन अपडेट है तो वेट कर लेना यह वीडियो के एंड में आपको लिंक को मिल जाएगा बाकी चलते हम स्क्रिम्स के फाइट की तरफ वक्त रहती उन्होंने अपने अपको कोवर बनाया सरूर लेकिन आएको सोल के मानिया फिनिश ओफ हो चुकिए उसकी वज़े से यह टीम अल्टरी एक कदम पीछे हट चुकिए रॉनी जिसरी किसे पीछे बैठे हुए वो धिरी-धिरी आके बढ़ने की कोशिश करेंगे और लाइक सामने देखी जिए टीम 24 के फ्लेयर का इस्लाम रॉनी ने एक नॉक निकाल दिया और अब कई न कहीं वो कह रहोंगे कि भाई पुश करना चाहता हमें और सामने तो पाजी खड़े थे सामने पाजी बैठे वे बैट मैन क्योंकि आखरी उमीद को भी फिनिश ओफ करनी पड़ी कि जो कोई टों टीम नुबर 24 की आपको अलाइव दिखाये देरी हो चलिए फिनिश ओफ ही कन्फर्म किया गया एंद मात अब हमारे एक प्लेवर लास तक ना बचे है और हम उस टेम पे जोन के अंडर एक म सक्वामि आउस कि इतना जुभ है तेल स्षवर्णे नुंभ है तु ख्यूवी देए चींत्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्र्ट्ट्र्ट्ट्ट्ट्ट्ट्रेइए पर्फ उ Chairman तो canggas सबस्याइस कर्याँ.. जैँ ने लो तो.. जैँ अवर गाड़ी चुड़ी.. अरेट रचवीबे.. जन्हेंट भूगारी.. जन्हेंट रचएपके.. जन्हेंट oh कर खंए लाल दो डाल दो मुझे लावमादे कर दो कर स涯 कर दो कर कर दो कर दो हमाद है 5 जल सबीक, है कर दो कर दी तो तो है जल उक मार दो कैसे दों कैंट्स है ऊपर 163 40 11 cm विर्य सताने 01 श्यकिन को यह को यह वाजए लोगा आजए उन्हें है वह फिन्स करोड़ीया टेंभी पार, čासख् искर दिख ईख्रिया है, जानायए फैनसे ख्लिखदिए PrestAidR छाही विधिव करता तो च्ट् ¿ किसी जानायए neuves? तर च्ट्रिश नाय श्रीड जाना तो इस ते शुद कोदे आधा गुंट अदा कुछ यह के निकल जए हम चार फर चेनर की कुछ फेनेश कशी निकाल के जीत के अगर आके बढ़े लेकिन यहां से जो टीम सा रही थी नकुल की तरफ से फैंटम का नॉक टेकने को मिल चुका है फ्यूरी और वैरन तोनों के दोना लाइफ लेकिन क्या फैंटम का इलिमिनेशन स्पीक अन्फर्म होगा ओ माई गॉड एक फ्लियर नकुल की तरफ से दूसरा मानना की तरफ से डाउन जो नकुल ने डाउन किया था ना फैंटम का उसका अलिमिनेशन कहां पर मानना ने कर दिया और आप गॉड स्रेंट की कहानी इस मैच में हमारी सुबानी जादा दे तक सुनने को नहीं मिलेगी क्यूंकि उनके किरदार एक एक करके आईकुसोल की तरफ से फिनिश आफ किया जा रहे वैन पुश किया जा सकता और आईकुसोल के तरफ से भी वहाँ पे प्लियर्ट्स टाउन किया जा रहे लेकिन वो टीम साइकिक है वो टीम लगके नहीं है और किरमारा थोड़े से डैमेज जरूर है लेकिन आप आईकुसोल का यह स्लैम संभालने के लिए आपको फाइट बैक करना पड़ेगा और उनके फ्लियर्ट्स को सिफ डैमेज देने से काम नहीं चलेगा टीम 24 जो टैडी की टीम हमें दिखाए दे सकते जोन के बाहर रहे के भी रिवाइवल देना क्या सही सावित होगा मुझे नहीं लग रहा है और यह दिख लीचे नकुल ने वहाँ पे टैडी को डाउन किया और वो सिक्स की तरफ से वहाँ पे बाभू डाउन लेकिन एट ल लेनिकी बड़ वो नाकाम कोशिस थी और इसे के चल लाइक की अगेंस यहाँ पर होल्ड कर रहे हैं नोलव वो काफी जादा आगे तक पहुंच चुके हैं बागी के तीन प्लेयर्स वो अभी भी काफी जादा पीचे रहने वाले स्वाट करे जाएंगे नोलव और सौमे की तरफ से चौथा फिनिश आतावा टीम गॉड लाइक वरसे स्टीम आडमिनों का भी आँपर एलिमिनेशन हो सकता है टीम आईक्यू सोल वो चारो प्लेयर्स अपनी साइट से वीकल रानवर की कोशिस और जो की हाँ पर वीकल रान वो भी हाँ पर अपने प्लेयर्स को लूज करेंगे और फिलाल यहाँ पर वो साथ फिनिश आ चुके हैं इस टीम के पास में अलड़ी टीम आईक्यू सोल इस बार यहाँ पर रानी को भी डाउन किया जाता है टीम यू आर जैली की टीम इसमैच टीम तमिलास का भी एंट्र सब्सक्राइबर्स हमारे कंप्लीट होने वाले सिफ 200 या फिर 130 संथिंग कुछ का लेफ्ट होंगे तो प्लीज करवाई और यहाँ पर देख लीजिए टीम आईकू सोल की फाइट शीर हो चुकी और मान्या को अगर आप ध्यान नेंगे तो यह डारेक्ट चड़ने की कोशि सब्सक्राइबर्स होने लेकिन क्या वह टीम 24 के प्लेट को फिरिश ऑफ कर पाएंगे नेक वान वी टू की फाइट्स क्लियर आउट की अन वाट अफ फिनिश ऑफ और शुर्वात मतलब लिट्रेली हट वे दिखाए दे रहें और दूसरी ही और कि हालत कराब करने वाला है जीडी हश वहाँ पे डामेज किये गए थे लेकिन नॉक डाउन देखने को मिलेगा यब जब जब के तरफ से डीव आकुस हो कम्प्लीटली वहाँ पे पुछ कर चुकि है रॉनी के एच्पी डाउन सरूर दिखाए देरी बट इससे कोई फरक नहीं पड़ने वाला है किर्माना ओल्रेडी आठ चुके ते प्रोटेक्ट करने के तो किर्माना आते वह दिखाए द्रेक्ट को उतारना पड़ेगा एक वान वीबन की फाइट से फार्नली उतारे गए वाइपर एक्चुली उतारे नहीं गए वह चलती वेहिकल से डामेज होके यहाँ पे किर्थर के सारे के सारे किर्थार उनके फिनिश आफ हो रहा है और अब देख लीजे किर्माना का नॉक शाइड ड्राइगनिंग को फिनिश आफ कर एक आख्री एं लास्ट उमीद बचिवें तिमाय कुसोल और अगर आ गया इससे पहले भी और एकुरेट हमें देखने को मि जिले ड्राइगन अपनी आखरी साज से अपनी आखरी वो ताहाड इस मैच में लेंगी है एक लास्ट डांस भी गह सकते हो इस मैच में होता वा दिखाई दे रहा है इनका बहुत ज्यादा फर्श के एंड मान्या को डाउन कर दिया ओ माइग वीदिन दे सेकेंड उनको फि दूसरी हो जो फाइट्स यहां पर हो रही लेकिन अभी के लिए चलिए एक ग्रिनेड यहां पर डालने की कोशिश सेवेंश और मगलू की तरफ से एड्मीन हो आप नॉक्टाउन फिरिश ओफ में तब्दील अब अपर आइसिंग ड्राइवल्स के पास सिफ दो माधर फ्ल लेकिन अब जो जोन के भार टीमा आएकुसोल के प्लिएट्स क्या धीरी धीरे करके फिनिश ओफ हो रहें माने अन किरमाडा सिर्फ दो माधर फ्लेयर अलाइफ वाल्पिक्स राइट से आने की कोशिश करेंगे तीमजी स्पोर्स के प्लिएट्स मैच इपी उनके पीछे ब मतलब लाइक हो सकते हो जोन से अल्रीडी डैमेज हो रहें उसलिए और अगर आप नोटिस करोगे किरमाडा का इलिमनेशन कंफर्म होने वाला है वो नहीं बच पाएंगे और आप एक वन वी टू के फाइट यह दोनों टीम के बीच में चलिए अट लास्ट एक हो प्लेयर ह चलिए वर्लपिक्स वहाँ पे रिवाइवल देने की कोशिश तो करती वे दिखाए दे रहें लेकिन कोई बात यहाँ पे बनने वाली नहीं है मुझे नहीं लगता मानया तब लड़ रहे हैं जब उसकी टीम को उनकी सरूरत है मानया तब फिनिशस निकाले जब उनकी सरू लाक होंगे कि उन्होंने मानया को फिनिश ओफ कर दिया और यह क्या अब लाइक शियर एंड सब्सक्राइब करते रहो के मानया करीब पहुचे रोमन कुवां पे डाउन किया चाह चुका है और एक लास्ट और आखरी प्लेट जो पीशे बैठे हुए हैं वो भी एलिम्नेट किये चाहेंगे अले पर रेड़ अब भी पोजीशन देना है नहीं चाहते मानया इसलिए ग्रिनेट इस्तमाल करने की को टूटी ऐसा कुछ सीनिया पे हुआ है और मानया के बास अब जीत की दावेदारें असिर बन सकते हैं लेकिन फ्यूरी लफ साइट की कंबाउंड में एक आफर एक वन वी फॉर की फार्ट के लिए रोट के निपड़ी के लेकिन सबसे पहले एक प्लेयर को आप डाउन किया जा चुका है मानया ने दो प्लेट्स वह पी टाउन कर दिये लिगिने ट्लास शली अभी ने मानया को फिनिश आफ किया और अब कहले स्टिक इस मैच